हेलो दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से टेबलेट citzine के बारे में संपूर्ण जानकारी बताऊंगा कि इस टेबलेट को किस बीमारी में कब और कैसे इस्तेमाल किया जाता है और इसके लेने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ये वीडियो आम आदमी के लिए भी फ़ायदेमंद हो सकती है जो मेडिकल साइंस के बारे में नहीं जानते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Plz channel को subscribe kre, शेयर करें एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली हर एक वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। ये टेबलेट citzine डॉक्टर रेड्डी द्वारा तैयार की जाती है। इसके जनरल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो टेबलेट citzine के अंदर Cetirizine हाइड्रोक्लोराइड 10 mg पाया जाता है। इस स्ट्रिप में 10 टेबलेट होती हैं। अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो 10 टेबलेट का मूल्य अट्ठारह रुपये सैंतीस पैसे होता है, जो कि काफ़ी रिजनेबल होता है। दोस्तों, इस टेबलेट की हम बात करें तो ये टेबलेट हर किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। चलिए अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, ये टेबलेट एंटी हिस्टामिन होती है। जब कभी हमारे शरीर के अंदर हिस्टामिन अधिक मात्रा में बढ़ने लगते हैं तब एलर्जिक कंडीशन शुरू हो जाती है, जैसे कि लाल लाल दाने बनना, खुजली होना और उसके अंदर मवाद या पस का पड़ना, आँखों से पानी बहना, नाक से पानी बहना, बार बार छींकें आना आदि बीमारी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके Dose की बात की जाए कि इसको कितनी मात्रा में लेना चाहिए, इसकी Dose पाँच एम जी से टेन एम जी दिन में एक बार या रात को सोते समय लें, जिससे कि इसको लेने के बाद कभी-कभी नींद की सी शिकायत होने लगती है। अगर रात में लें तो बहुत ही अच्छा है। चलिए दोस्तों, अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं। इस इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके लेने के बाद मरीज़ को नींद आना शुरू हो जाती है और किसी-किसी मरीज़ को चक्कर जैसी शिकायत महसूस होने लगती है। फ्रेंड्स, किसी भी दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।